प्रसान भारती प्रस्तुत करता है नाशनल बुक ट्रस्ट के सहयोग से तैयार कारिक्रम स्टोरी लाउंज स्टोरी लाउंज में आज की कहानी का शिर्षक है अमवा भाईया नीमवा भाईया कहानीकार है गीजु भाई बड़े का और ये कहानी आपको सुना रही है चारू राश्ट्य पुस्तक न्यास के कहानी पाठ कारिक्रम में आपका स्वागत है मेरा नाम है चारू आज मैं जो कहानी आपको सुनाने जा रही हूँ उसका प्रकाशन राश्ट्य पुस्तक न्यास भारत जिसे NBT इंडिया के नाम से भी जाना जाता है ने किया है ये कहानी कहानी सुनते हैं एक था राजा उसकी सात रानिया थी उनमें से छे उसे प्रिये थी परद्थु एक अवप्रिये प्रिये रानियों के रहने के लिए बड़ी बड़ी हवेलिया थी नौकर चाक्रों की भी कमीना थी लेकिन अप्रिये रानी के रहने के लिए टूटा फूटा सा सिर्फ एक छोपड़ा था उसमें मिट्टी के कुछ परतन और एक पूड़ी दासी थी अप्रिये रानी के दुखों की कोई सीमा ही ना थी वो हर समय रोती रहती थी एक रोज उसने सोचा इस तरह आसो भाने से अच्छा है कि मैं कोई काम करूँ ताकि मन लगा रहे उसने तुरंद बूरी दासी से कहा माई चौक से मेरे लिए रंगीन धागे ले आओ मुझे चुनरी काड़नी है बूरी दासी तरह तरह के रंग बिरंगे धागे ले आई रानी ने चुनरी काड़नी शुरू की वो दिन भर इसी काम में लगी रहती ठक जानी पर रात में नींद भी अच्छी आती चुनरी में राणी ने छोटे छोटे प्यारे प्यारे मोर मोरनी तोता मैना जैसे कई परिंदे बनाए हाशिये पर हरी हरी बेल बनाई पूरा एक साल का समय लगा चुनरी तयार होने में राणी ने उसे अपने जोटे के दर्वाजे पर परदे की तरह टांग दिया एक रोज राजा हाथी पर सवार होकर उसी रास्दे से गुजरा यकायक हाथी के पैर वही रुख गए रंगीन चित्रो वाली चुनरी देखकर राजा दंग रह गया उसने सोचा भला इतनी बड़िया चुनरी किसने काड़ी होगी उसने तुरंट सिपाई से कहा पता लगाओ उस जोपड़े में कौन रहता है राजा को पता चल गया कि वह जोपड़ा अब परिये रानी का है और चुनरी भी उसीने काड़ी है राजा उस पर प्रसन हो गया अब वह रोज आना उसके घर जाने लगा और धीरे धीरे अपनी चहेती रानीयों को जैसे भूल ही गया नौ महीनों बाद अपरिये रानी के मा बनने का समया पहुचा बाकी रानीयों ने सोचा इसके बच्चे को मरवार डालना चाहिए वरना वो बड़ा होकर राजा का वारिस बनेगा उन छेहों रानीयों ने मिलकर शड़ेंत्र रचा और दाई को बुला कर कहा सुनो अगर साथवी रानी के लड़का हुआ तो तुम उसे जिन्दा ही बगीचे में कार देना हम तुमें खुश कर देंगे और ये क्या साथवी रानी के सचमुच लड़का पैदा हुआ चान सा मुखडा, कहना सी मस्कान दाई ने उसे चुक्के से उठा कर बगीचे में कार दिया यही नहीं, एक बड़ा सा पत्थर लाकर रानी के बगल में रख दिया राजा ने पूछा लड़का या लड़की दाई ने कहा पत्थर है महराज राजा बेवकूफ था उसने मान लिया कि रानी की कोक से पत्थर ही पैदा हुआ होगा एक साल और बीता रानी को एक और बेटा हुआ पहले से अधिक सुन्दर काना से घुंगरा ले बालो वाला लेकिन दाई उसे भी बगीचे में गाड़ाई थोड़ी देर बाद राजा आया उसने उत्सुता से पूछा लड़का या लड़की जवाब वही मिला पत्थर है महराज समय के साथ रानी ने छे राजकुमारो और एक राजकुमारी को जन दिया सब राजकुमार एक से बढ़कर एक और राजकुमारी इंद्र की अपसरा समान लेकिन दाई के दिल में दया कैसी वो तो एक के बाद एक सबको बगीचे में गार थी गई साल भर बाद बगीचे में साथ पेड़ों के छे पेड़ आम और नीम के और एक इलाइची का छे भाईयों के और एक बहन का एक रोज सवेरे सवेरे माली बगीचे में सफाई कर रहा था तबी उसकी जारू इलाइची के पेड को छूगे पेड डोलने लगा डोलते डोलते कहने लगा आमका पेड बोला प्यारी प्यारी हबारी गोडिया राने ये है वाली हमको पिलावे पाने यह सुनकर माली हरान रह गया होश में आया तो दोड़ कर चौकिदार के पास पहुचा फिर बोला गजब हो गया गजब हो गया पेर आपस में बाते कर रहे है यकीन ना हो तो खुद चल कर सुन लो जैसे ही चौकिदार ने इलाइची के पेर को छुआ पेर बोल उठा ओरे अमबा भेया रे निमबा भेया कौण दुलावे इलाइची पहना को देया इस बार नीम बोला प्यारी प्यारी हमारी गुडिया राने ये है चौकिदार करे हमारी रखवाले चौकिदार ने सोचा ये तो सच मुच कच मतकार है उसने जाकर ठानेदार से कहा ठानेदार के साथ भी वही हुआ ठानेदार ने दिवान से कहा दिवान ने राजा से राजा खुद बगीचे में आया इलाइची के पेड को हिला कर देखा तभी आवाज उबरी ओरे अमबा भेया वे निमबा भेया कौन डुलावे इलाईची पहना को देया सुनकर आम हसा फिर बोला प्यारी प्यारी हबारी कुडिया राने ये तो है हबारा पिताश्री अज्याने सुनते ही राजा अच्चम्भे में पड़ गया तभी वहां सभी रानिया पहुची एक रानी ने सच्चाई जानने के लिए इलाईची के पेड़ को हिलाया तुरंत पेड़ बोल उठा ओ रे अमवा भैया रे निमवा भैया कौन डुलावे इलाईची पहना को देया इसका जवाब नीम ने दिया प्यारी प्यारी हमारी गुडिया राने ये तो है इस जग की बैरिन न्यारी अब तक वहाँ साथ वीरानी भी आ पहुची थी अब बारी भी उसी की थी उसने हौले से इलाईची के पेड़ को छुआ तुरंत अवाज उठी ओरे अमवा भैया रेनी मवा भैया कौन डुलावे इलाईची बहना को देया आम के पेड़ ने खुशी खुशी जवाब दिया प्यारे प्यारे हमारे गुडिया राने ये तो है बप्पे परियों के राने साथवी रानी ने एक बार को जहक कर बोला अरी ये तो ये तो मेरी संतान बोल रही है राजा ने सोचा आखिर बात क्या है इसका रास क्या है उसने दाई को बिलवाया और डाट कर कहा अगर सारी बात सच सच नहीं बताओगी तो मार मार कर पच्चूमर बना दूँगा दाई ने सब कुछ सच सच बता दिया तबी असली जमतकार हुआ आम और नीम के पेडों में से भाई निकले और इलाईची के पेड में से बहन निकली सबकी खुशी का कोई ठिकाना ही न रहा राजा ने उसी दिन छेहु राणियों का सिर मुणवा कर उपर चूना पुतवाया और नगर से ख़देड दिया फिर राजा ने सात्वी राणि को बच्चो सहीद शांदार हवेली में बसाया तो ये थी कहानी अमवा भाईया निमवा भाईया जो आप राश्ट्री पुस्तक नियास के सौजन्ने से सुन रहे थे आशा है आपको कहानी पसंद आई होगी धन्यवाद अभी आप सुन रहे थे गीजु भाई बडेका की लिखी कहानी अमवा भाईया निमवा भाईया और ये कहानी आपको सुना रही थी ये कारिक्रम आकाश्वानी के विदेश सेवा प्रसारन की प्रस्तुती थी ये कारिक्रम प्रस्तुती थी